हेलो एवरीवन, आज हम अपनी रसोई से बनाएँगे एक बहुत healthy रेसिपी जो टाइम भी बिल्कुल नहीं लेती, बहुत जल्दी बनती है और जिसके हेल्थ बेनिफिट्स बहुत ज़्यादा हैं। आज हम बनाएँगे avocado toast जो बनेगा एवोकाडो से।
एवोकाडो एक सुपर फ़ूड है, ये फुल ऑफ न्यूट्रिएंट्स हैं, इसमें मिनरल, विटामिन, पोटेशियम है, इसमें फाइबर कंटेंट बहुत ज़्यादा है, गुड फैट है। फाइबर कंटेंट हाई होने से ये इजीली डाइजेस्ट हो जाता है, ये स्किन, हेयर सबके लिए अच्छा है और ये टेक्सचर में बहुत क्रीमी होता है और बहुत इजी है इसको यूज़ करना।
एवोकाडो को लेते हुए आपको कुछ बातों का ध्यान रखना है। आपको ग्रीन कलर का जो एवोकाडो है, कच्चा एवोकाडो नहीं लेना, जो पका हुआ एवोकाडो हो उसको लेना है, जो थोड़ा सा डार्क कलर हो जाता है और हाथ लगाने में सॉफ्ट हो, वो वाला एवोकाडो लेना। जो बिल्कुल पिलपिला पका हुआ होता है वो वाला एवोकाडो भी नहीं लेना। अब मेरा जो ये एवोकाडो है बिल्कुल सॉफ्ट है और पका हुआ है। अब मैंने इसको सेंटर से कट करके लिए करके इसके दो पार्टीशन कर लिया और जो बीच में इसका सीड है उसको अलग कर लिया। अब हम क्या करेंगे, इसमें से पल्प अलग कर देंगे।
अब हमें इस पल्प को अच्छे से मैश करना है। मैं फोक से कर रही थी, मुझसे फोक से नहीं हुआ, पोटैटो मैशर की हेल्प से मैंने इसे अच्छे से मैश कर दिया। इसका इटसेल्फ अपना कोई टेस्ट नहीं होता। इसको हम जो इसमें स्पाइसेस डलते हैं वो भी बिल्कुल लाइट डलते हैं, इसको ज़्यादा स्पाइसी भी नहीं बनाना। इसका टेक्सचर जो है क्रीमी है। एवोकाडो मैश हो चुका है। अब हम इसमें ज़्यादा डालेंगे कुछ वेजिटेबल्स। मैं यहाँ पर अनियन और टमाटो ही डाल रही हूँ, अगर आप चाहो तो कैप्सिकम भी डाल सकते हो। बटर की हेल्प से मैंने अनियन और टमाटो के छोटे छोटे पीसेस कर लिए हैं। अब हम इसमें डालेंगे स्पाइसेस। मैंने नमक और काली मिर्ची यूज़ करी है। लेमन डालना तो बिल्कुल मत भूलना, लेमन इसमें मस्ट है। इससे लेमन से इसका फ्लेवर जो है बहुत अच्छा डाल आता है। मेरे एवोकाडो का साइज़ थोड़ा सा बड़ा था तो मैंने यहाँ one and half lemon use करा है, आप चाहो तो वन लेमन भी यूज़ कर सकते हो। फिर इसमें हमने डाला बारीक कटा हुआ धनिया, अनियन और टमाटो। फिलिंग रेडी है। अब हम इसके लिए कर लेते हैं अपने ब्रेड को टोस्ट। मेरे, मेरे पास यहाँ पॉपअप वाला टोस्टर है, मैं उसमें आटा ब्रेड को टोस्ट करूँगी। आप चाहो तो तवे पे घी लगा के दोनों तरफ से इसको अच्छे से क्रिस्प भी कर सकते हो। मैंने ब्रेड को टोस्ट कर लिया और हम अब अप्लाई करेंगे इसके ऊपर थोड़ा सा बटर। बटर टोटली ऑप्शनल है, पर मैंने यहाँ एक स्लाइस पर ही बटर अप्लाई करा था और उसके ऊपर जो हमने फिलिंग बनाई है वो लगा देंगे। अगर आप चाहो तो बटर छोड़ भी सकते हो। और, और इसको हम और healthy बनाने के लिए हम इसमें ऐड करेंगे रोस्टेड सेसमे सीड और फ्लेक्स सीड्स। इस फिलिंग को आप एज अ डिप भी यूज़ कर सकते हो, नाचोस के साथ आप इसको एंजॉय कर सकते हो। एवोकाडो से हमारा चीज़ स्प्रेड बनता है, वो भी काफ़ी अच्छा बनता है। एवोकाडो की स्मूदी भी बना सकते हैं।
एक एवोकाडो से आपके six to seven slices ready हो जाते हैं। मुझे ये हंड्रेड रुपीज़ का मिला था। अगर आपको रेसिपी अच्छी लगे तो आप भी इसे ज़रूर ट्राई करना। healthy खाइए, healthy रहिए। बाय।